Hello, good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और आप सभी लोग अगर LOCO PILOT बनना चाहते हैं तो LOCO PILOT बनने के बारे में ये एक बहुत सही जानकारी वाली वीडियो है, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके आगे बढ़िए और देखिए हम इस वीडियो में क्या सब चीज़ आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले की है कि LOCO PILOT की अगली वैकेंसी कब आएगी। तो ये बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कि LOCO PILOT की जो अगली वैकेंसी है वो कब तक आ सकती है, या फिर इसकी संभावना क्या है, या फिर कैसे निकलेगी, ये सब मुझे नहीं पता, आप बताइए प्लीज़। तो वैसे देखिए, इसकी वैकेंसी को निकलने का कोई भी टाइम बिल्कुल भी फिक्स नहीं होता है। ये वैकेंसी कभी भी आ सकती है, किसी भी वक्त आ सकती है, इसकी जानकारी किसी को भी पहले से नहीं होती है। लेकिन जैसा कि अनुमान से ऐसा लग रहा है कि अभी कोविड का प्रॉब्लम चल रही है, रेलवे अभी पूरी तरह से काम में नहीं आई है, इसलिए जितने LOCO PILOT पहले से अवेलेबल है वो उसमें से आधे से ज़्यादा अभी बिल्कुल बैठ करके वेतन ले रहे हैं। तो अभी नो नए जो है LOCO PILOT इसकी कमी वहाँ पे महसूस नहीं हो रही है। या फिर जब यूँ बोल सकते हैं जब पूरा देश पूरी रफ्तार के साथ जब कोरोना प्रॉब्लम से जब दोबारा से शुरू होगा तो बहुत सारे LOCO PILOT की बहुत ज़्यादा कमी है रेलवे में, तो उसकी भरपाई के लिए अगली वैकेंसी आएगी। तो यूँ बोल सकते हैं कि जब कोरोना वायरस ख़त्म होगा, या फिर यूँ बोल सकते हैं कि रेलवे का जो जो सिस्टम है, इतना बड़ा विशाल रेलवे जब पूरी तरह से काम करना शुरू कर देगा, जितनी सारी ट्रेनें पहले चलती थी दोबारा से चलना शुरू होगी, तो वैकेंसी ज़रूर आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी। तो आप सभी लोगों का ये कन्फ्यूजन दूर हो गया हो कि अगली वैकेंसी कब होगी, इसका कोई भी डेट बिल्कुल फिक्स नहीं होता, ये कभी भी आ सकती है। उसका दूसरा जो आपके पास मैं टॉपिक लेकर आया हूँ वो है रेलवे प्राइवेटाइजेशन का वैकेंसी पे असर। अभी देखिए, बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि रेलवे तो अब प्राइवेट हो गई है और इसमें वैकेंसी नहीं आएगी, इसलिए तैयारी करने का क्या फ़ायदा। तो ये बहुत बड़ी एक तरह से बोल सकते हैं झूठ है। रेलवे प्राइवेट हुआ है इस ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन इसका वैकेंसी ख़त्म हो जाएगी ये पूरी तरह से सही नहीं है, ये बिल्कुल झूठ बात है। रेलवे ने अपने नोटिफिकेशन में ये कहा है, या फिर बहुत सारे अखबारों में ये बात कही गई है, कोई भी प्राइवेट कंपनी जो है वो सिर्फ और सिर्फ ट्रेन को खरीदेगी या फिर इसको भारत सरकार से भाड़े पे लेकर के उसको चलाएगी अपना मैनेजमेंट के द्वारा, लेकिन सारी चीज़ें सरकारी रहेगी। रेलगाड़ी को जो इंजन को जो चलाएंगे वो LOCO PILOT बिल्कुल भारतीय रेलवे से आएंगे और उसकी जो भर्ती प्रक्रिया होगी उसमें कंपनी का कोई हाथ नहीं रहेगा, वो सब कुछ भारत सरकार के अंदर में रहेगा, भारतीय रेलवे के अधीन रहेगा। तो आप लोगों के अंदर से ये पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा कि रेलवे प्राइवेट हो गया है तो LOCO PILOT की वैकेंसी नहीं आएगी। ऐसी कोई भी बात नहीं है, चाहे सारी की सारी रेलवे अगर प्राइवेट हो जाए फिर भी loco pilot, guard, station master जितने भी जिम्मेदारी का पोस्ट है इंडियन रेलवे में कोई भी प्राइवेट नहीं हो सकती, क्योंकि इसकी जिम्मेवारी कोई भी नहीं ले सकता, कोई भी कंपनी नहीं ले सकता।
अगला जो है टॉपिक हम लेकर आए हैं, पिछला वैकेंसी कब कब आई थी, तो इस आधार पे आप लोग एक अनुमान लगा सकते हैं कि पहले अभी का जो अभी 2020 चल रही है, इससे पहले वैकेंसी आई थी 2018 में आई थी और उससे पहले की जो वैकेंसी थी वो 2014 में आई थी। हमने 2014 को एग्ज़ाम को वाला भी पास किया था और 2018 में ही मैंने पास किया था आरआरबी मुजफ्फरपुर से LOCO PILOT परीक्षा को मैंने पास किया था, लेकिन मैंने उसको नहीं किया था। इसके बहुत सारे कारण हैं, मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ और आगे के वीडियो में बताऊँगा। फिलहाल उस बात को रहने देते हैं और आगे बढ़ते इस टॉपिक में। तो देखिए, रेलवे का जो सिस्टम है भर्ती प्रक्रिया का, जैसे जैसे सरकारें बदलती है तो उस हिसाब से इसकी जो भर्ती प्रक्रिया वो भी बदलती रहती है। जैसे कि पहले जो ममता बनर्जी जब रेल मंत्री थी, उन्होंने पूरे भारत के जो वैकेंसी था उसको पूरा एक कर दिया था और उस टाइम से ऐसा नियम बनाया गया था, एक पोस्ट के लिए पूरा ऑल ओवर इंडिया में सभी बोर्ड एक साथ वैकेंसी निकालेगी, चाहे दस निकाले या फिर हज़ार निकाले, एक पोस्ट के लिए एक ही एक ही बार वैकेंसी निकलेगी। और इससे क्या हुआ कि भारत के जितने सारे राज्य हैं सभी जगह के स्टूडेंट को, कमज़ोर स्टूडेंट को भी और अच्छे स्टूडेंट को भी, सभी को बराबर मौका मिलेगा। और उसका दूसरा चीज़ जो था पहले जो चल रही थी, जैसे कि मान लीजिए कि बारी बारी से अगर सात जगह पे वैकेंसी निकली, जो अच्छे स्टूडेंट होंगे वो सातों जगह पे रिजल्ट निकाल के बैठे रहते थे। उसके बाद क्या होता था कि वो कहीं एक जगह पे ज्वाइन करते थे और छः पोस्ट दोबारा से खाली की खाली रह जाती थी। इससे जो एग्ज़ाम में जो समय बर्बाद होता था, पैसा बर्बाद होता था, वो बिल्कुल वेस्ट चला जाता था। तो ममता बनर्जी ने बहुत अच्छा फैसला किया और इस तरह से नियम लाई। उसके बाद 2014 में बिल्कुल ऑल ओवर इंडिया के लिए वैकेंसी निकली थी और उसमें तो 2014 में निकली वैकेंसी। उसके बाद जो दोबारा वैकेंसी निकली तो 2014 में ही मतलब सरकारें चेंज हो गई, तो उसके बाद आ गई बीजेपी गवर्नमेंट। तो ये गवर्नमेंट ने 2018 में वैकेंसी निकाली LOCO PILOT और टेक्नीशियन की, बिल्कुल कंबाइंड में पच्चीस हज़ार से ज़्यादा पोस्ट थी इसमें। और 2018 के बाद अभी 2020 चल रही है, तो ज़रा सोचिए कि पहले निकली थी चार साल के अंतराल पे, अभी दो साल बीत चुकी है और ऊपर से अभी कोविड का भी प्रॉब्लम है, तो आगे वैकेंसी का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जब रेलवे को महसूस होगी स्टाफ की कमी है तो वो वैकेंसी निकालेगी, और जब वैकेंसी निकलती है तो इसकी जो प्रक्रिया, भर्ती प्रक्रिया चार से छः महीने के अंदर बिल्कुल कंप्लीट हो जाती है। और जब फॉर्म निकलती है उसके बाद स्टूडेंट को ज़्यादा मौका नहीं मिलता है एग्ज़ाम की तैयारी के लिए, क्योंकि उसके बाद बहुत सारे फॉर्म को भरना पड़ता है, बहुत सारी भागदौड़ करनी पड़ती है। इसके अलावा उसको अपने सर्टिफिकेट को भी बिल्कुल अपडेट करवाना पड़ता है, इसलिए फॉर्म निकलने के बाद ज़्यादा टाइम नहीं मिलता और उस टाइम बहुत ज़्यादा प्रेशर होती है, इस वजह से स्टूडेंट लोग अच्छे से तैयारी नहीं कर पाते हैं। अभी जिस तरह से आप तैयारी कर पाएंगे बिल्कुल फ्री माइंड से। ओके, आगे का जो क्वेश्चन है, अगली वैकेंसी कब आएगी, तो एक अनुमान के अनुसार 2021 में अगली वैकेंसी, जैसे ही कोरोना प्रॉब्लम ख़त्म होगी, हमारी देश की अर्थव्यवस्था जो माइनस चौबीस प्रतिशत पर जा चुकी है, इसको सुधारने के लिए भारतीय रेलवे का बिल्कुल पूरी तरह से काम करना बेहद ज़रूरी है। इसके लिए वैकेंसी बिल्कुल आएगी। रेलवे जब चलेगी तो स्टाफ, आपको पता होना चाहिए कि भारतीय रेलवे में जो 14 लाख कर्मचारी काम करते हैं, 13 से 14 लाख, उसमें से प्रत्येक साल 80 से 90 हज़ार कर्मचारी जो हैं वो रिटायर हो जाते हैं, क्योंकि उम्र तो रुकती नहीं, वो तो आगे बढ़ते रहती है, इसलिए वैकेंसी हमेशा भारतीय रेलवे में बनी रहती है। यूँ समझ लिए कि 1 लाख वैकेंसी, 1 लाख पोस्ट जो है प्रत्येक साल वहाँ पे क्रिएट हो रही है रिटायरमेंट की वजह से सिर्फ। ओके, अगली जो है कि फॉर्म निकलने की जानकारी कैसे मिलेगी। बहुत सारे स्टूडेंट जो है इस कन्फ्यूजन में रहते हैं कि जब वैकेंसी आएगी तो हमें कैसे पता चले कि फॉर्म मतलब कि निकल चुकी है, कहीं हम लोग इंतज़ार ना करते हैं, कहीं हमको जानकारी का अभाव में कहीं फॉर्म निकल के बंद ना हो जाए, तो इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट चिंता में रहते हैं। तो आप लोगों को मैं एक चीज़ बता दूं कि आप मतलब कि LOCO PILOT की जो वैकेंसी होती है या फिर भारतीय रेलवे में चाहे एक पोस्ट की भी वैकेंसी कोई भी क्यों ना निकले, वो पूरी तरह से वायरल हो जाती है। आपको न्यूज़ चैनल में मिल जाएगी, आपको एक एक पेपर में मिल जाएगी, अखबारों में मिल जाएगी, और यहाँ तक कि फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब सब जगह पर ट्रेंडिंग टॉपिक बनती है। जितने सारे टीचर्स पढ़ा रहे हैं सभी लोग उस वैकेंसी के बारे में ज़रूर चर्चा करते हैं। आपके जितने सारे दोस्त होंगे उसके बारे में अपने व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाएंगे, फेसबुक पे पोस्ट डालेंगे और आपको कोई ना कोई ज़रूर से ज़रूर बता देगा। वैकेंसी निकलने के 24 घंटे के बिल्कुल भीतर आप लोगों को पता चल जाएगी, या फिर आपको हमारे चैनल पे तो बिल्कुल आपको वीडियो मिल जाएगी उसके बारे में, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। और उसके बाद फिर आपको वैकेंसी जब निकलती है तो उसमें आपको कम से कम आपको 20 से 25 से एक महीने के का समय आपको मिलता है फॉर्म भरने को लेकर के, इसलिए इस बात की चिंता बिल्कुल भी ना करें कि फॉर्म निकलेगी और हमें पता नहीं चलेगा। आगे का जो है वो टॉपिक है एक साथ कितनी वैकेंसी निकलती है। अभी जैसे कि मैंने आपको थोड़ा देर पहले बताया कि ममता बनर्जी पूरा ऑल ओवर इंडिया के लिए एक पोस्ट के लिए एक ही साथ वैकेंसी निकालने का प्रावधान किया। भारत में 21 रेलवे भर्ती बोर्ड है जो कि एग्जाम लेती है और सिलेक्शन करती है, तो वो सभी का अगर एवरेज अगर मान ले तो उसकी वैकेंसी की जो संख्या होगी वो कम से कम होगी तो 25,000 से ज़्यादा होगी, 25 से 50,000 के बीच वैकेंसी बिल्कुल एक साथ निकलेगी। ठीक है, आगे देखिए, तैयारी कब शुरू करनी चाहिए, अभी से या फॉर्म निकलने के बाद। अब देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि तैयारी जो है वो जब फॉर्म निकलेगी तब हम शुरू करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि रेलवे में 3 एग्जाम होते हैं LOCO PILOT के लिए, C B T one, C B T two और सी बी टी थ्री। तीनों का जो एग्ज़ाम होता है बहुत टफ होती है, क्योंकि स्टूडेंट का जो संख्या बिल्कुल लगभग में 1.5 से 2 करोड़ के बीच में है, जिन्होंने स्टूडेंट ने आईटीआई पास करके बैठे हुए हैं, डिप्लोमा या पॉलिटेक्निक पास करके बैठे हुए हैं, बीटेक या बीई पास करके बैठे हुए हैं, वो सभी लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और जितने भी सारे लोगों के पास डिग्री होती है, सब के सब लगभग में सभी लोग इस LOCO PILOT के फॉर्म को ज़रूर से ज़रूर भरते हैं, क्योंकि इसमें टेक्नीशियन के भी पोस्ट होती है, LOCO PILOT के भी पोस्ट होती है, बिल्कुल कंबाइंड होती है। इसलिए इसकी स्टूडेंट की संख्या बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसका एग्जाम भी बहुत ज़्यादा टफ होता है और रिजल्ट निकाल पाना थोड़ी सी मुश्किल होती है। लेकिन जो स्टूडेंट पढ़ाई करते हैं उसके लिए बहुत आसान होती है। इसलिए स्टूडेंट का हमसे पूछते हैं कि उसकी जो तैयारी है वो कब शुरू करनी चाहिए। तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, अगर आप लोग फ्यूचर में LOCO PILOT बनना चाहते हैं तो आप लोगों की तैयारी आज से, अभी से, इसी वक्त से शुरू कर देनी चाहिए। क्योंकि एग्ज़ाम में आपको मैं सब्जेक्ट बता दूँ, इसमें आपको मैथ पूछेगा, रीजनिंग, उसका बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, उसका साइंस का तीनों paper physics, chemistry, biology, art paper में history, geography, economics, political science, basic GK, उसका कंप्यूटर साइंस, गेम जीके, ये सब क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा आपको एक साइको टेस्ट का भी तैयारी करनी होगी और ये सब, और इतने सारे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए सोचिए कि आपको मतलब दो से तीन महीने के अंदर आप तैयारी नहीं कर पाएंगे फॉर्म निकलने के बाद। इसलिए बेहतर है आप अभी से तैयारी करें, थोड़ा-थोड़ा करें, ताकि बाद में जाके प्रेशर घट सके और आपकी तैयारी सबसे अच्छी हो, ताकि आपका रिजल्ट निकल पाए। नहीं तो फिर पता चलेगा कि जब फॉर्म निकलेगी उसके बाद आपको तीन से चार महीने का समय मिलेगा, चार महीने हार्डली समय मिलेगा, चार महीने, उतना समय में आपको इतने सारे सब्जेक्ट को आप नहीं पढ़ पाएंगे। इसलिए आप अगर LOCO PILOT बनना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को सुधारना चाहते हैं, तो आप लोग इसकी तैयारी आज से, अभी से, इसी वक्त से शुरू करें। ओके, आगे हम देखते हैं कि तैयारी कैसे और कब शुरू करनी चाहिए। ये बात बिल्कुल सही है कि स्टूडेंट के मन में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है कि वो अपनी तैयारी को कब शुरू करे, कहाँ से शुरू करे, उसको कुछ बात का अंदाज़ा नहीं होता। तो इसके लिए बिल्कुल एक सस्ती सी मैं प्लेटफॉर्म के बारे में बता रहा हूँ कि मैं खुद दो बार LOCO PILOT बन चुका हूँ और मैंने मास्टर नोट्स लिखी है LOCO PILOT बनने के बारे में। स्टूडेंट लोगों को मैं पढ़ाता हूँ दो हज़ार चौदह से ही। तो हमारे यहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट एग्ज़ाम निकाले हैं, वो रिजल्ट भी लाए हैं। तो इसलिए आप लोग हमारे मास्टर नोट से अगर आप पढ़ाई करिएगा तो आपकी तैयारी बहुत आसानी से होगी। आप बिल्कुल टू दी पॉइंट आप पढ़ाई भी करेंगे, आपका ज़्यादा वक्त भी नहीं बर्बाद होगा और आपको सब कुछ बिल्कुल शुरू से समझ में भी आएगी। अगर आपकी तैयारी अभी से बिल्कुल ज़ीरो है, आपको कुछ भी समझ में नहीं आता, तो आप हमारे मास्टर नोट्स में से पढ़ाई कर सकते हैं। इसके अलावा मार्केट में बहुत सारी किताबें हैं, आपके लोकल पब्लिकेशन की बहुत सारी किताबें हैं। वैसे जो पॉपुलर किताब जो स्टूडेंट लोग पढ़ाई करते हैं वो लूसेंट का जीके होता है, इसके बाद आर एस अग्रवाल मैथमेटिक्स होती है, और मैं मतलब कि लूसेंट जीके में आपको सभी सब्जेक्ट आएंगे, मतलब आर्ट पेपर्स लेकर साइंस वगैरह ये सब आएंगे उसी में लूसेंट जीके में, और आर एस अग्रवाल मैथमेटिक्स में, और रीजनिंग के लिए भी कोई भी किताब ले सकते हैं। लेकिन इसको भी पढ़ने समझने में थोड़ा वक्त लगता है, आपको पढ़ाने वाला कोई होना चाहिए, तो इसके लिए आपको अपने आसपास कोई कोचिंग ज्वाइन करना पड़ेगा। अब वो कोचिंग का सिस्टम, अगर आपको कोचिंग वाला अगर पढ़ा दे सही से तो कवर हो पाएगी, लेकिन आपके लिए बहुत आसान रहेगा कि आप हमारा ऑनलाइन कोर्स को ज्वाइन करिए, अभिषेक कोचिंग ऑनलाइन। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप वहां से जा कर के इसको खरीद सकते हैं, अपने मोबाइल में उसको इंस्टॉल कर सकते हैं, और या फिर आप हमारे मास्टर नोट्स का सभी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, या फिर आप हमारे मास्टर नोट्स को अपने घर पे बैठे भी मंगवा सकते हैं पूरा सेट, और आपको हमारा सपोर्ट मिलेगा, हम आपको गाइडेंस करेंगे। और आप हमारा अगर गाइडेंस लेंगे तो 99% चांसेस है कि आप LOCO PILOT बन पाएंगे फ्यूचर में। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके पास कोई और सवाल हो LOCO PILOT बनने के बारे में तो इस वीडियो में कमेंट करिए, और अगर आप लोगों को चाहिए हमारा मास्टर नोट तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है आप वहां जाकर इसको खरीद लीजिए। कोई भी दिक्कत होगी तो हम आपके साथ हैं। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो और आप भविष्य में LOCO PILOT बनाएं, यही हमारी शुभकामना है। Thank you so much.